हेलो, आज हम इस वीडियो में CD-ROM और dvd के बीच में क्या अंतर है इसके बारे में जानेंगे। CD-ROM और dvd में क्या डिफरेंस है इसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है CD-ROM और उसके बाद दिया गया है dvd। तो अब यहाँ पे हम इसके डिफरेंस के बारे में जानेंगे। CD-ROM read only optical storage device है। dvd में high resolution audio visual content होता है और ये बड़ी मात्रा में डेटा को स्टोर कर सकता है। इसके बाद अगला डिफरेंस है CD-ROM 700 MB तक डेटा को स्टोर करके रख सकता है। dvd 17 GB तक डेटा को स्टोर करके रख सकता है। इसके बाद अगला डिफरेंस है CD-ROM को 1982 में लॉन्च किया गया, dvd को 1996 में लॉन्च किया गया। इसके बाद अगला डिफरेंस है CD-ROM में केवल डेटा को पढ़ा जा सकता है, dvd में डेटा को पढ़ा जा सकता है और लिखा भी जा सकता है। तो ये CD-ROM और dvd के बीच में डिफरेंस है। तो इस वीडियो में हमने CD-ROM और dvd के बीच में क्या अंतर है इसके बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel.